शहर के स्कीम नंबर 9 में बिंदोली में नाचने की बात को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया था, जिसमें एक गंभीर घायल की इलाज के दौरान मौत हो गई थी, जिसका शव परिजन कैंट थाने लेकर पहुंचे और आरोपी को पकड़ने की मांग करी। शहर के स्कीम नंबर 9 में बीती शुक्रवार रात बिंदोली में नाचने की बात को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया था। इसमें गंभीर रूप से घायल एक युवक की शनिवार दोपहर उदयपुर में इलाज के दौरान मौत हो गई, जिसका देर शाम को शव लेकर परिजन सीधे कैंट थाने पहुंचे, जहां करीब एक घंटे तक बड़ी संख्या में थाने का घेराव किया और मृतक पर जानलेवा हमला करने वाले आरोपियों की शीघ्र गिरफ्तारी कर सख्त कार्रवाई की मांग की। सूचना पर सीएसपी राकेश मोहन शुक्ल पहुंचे और उन्होंने उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया तो उनका गुस्सा शांत हुआ। उसके बाद फिर वो वहां से रवाना हुए। इस मामले में सीएसपी राकेश मोहन शुक्ल ने कहा कि स्कीम नंबर 9 में बिंदोली में नाचने की बात को लेकर दो पक्षों में विवाद हुआ था। इसके बाद दोनों पक्षों पर शिकायत की गई तो उसमें क्रॉस कायमी की गई है। इसमें एक पक्ष के घायल युवक की इलाज के दौरान मौत हो गई है। इसके बाद प्रकरण में धारा 302 और मुख्य साक्षी व परिजनों के बयान के आधार पर कुछ और आरोपियों को नामजद किया जा रहा है, जिनकी जल्द गिरफ्तारी कर कोर्ट में पेश किया जाएगा और सख्त सजा देने की मांग करेंगे।
हमने इंसाफ की मांग करी है। एसपी साहब ने हमें आश्वासन दिया है इस बात का कि उन लोगों की तुरंत गिरफ्तारी होगी और जिन लोगों के नाम नहीं थे एफआईआर में उन लोगों के नाम बढ़ाए जाएंगे और उनकी फ़ौरन गिरफ्तारी होगी कल सुबह तक। ये आश्वासन तकरीबन 2 से 3-4 नाम बढ़े हैं।
किनके नाम बढ़ा है बता, नाम बताना। नहीं, नाम बढ़ा बताए, बताओ ना किनके बढ़ा है।
वो अंदर बयान चल रहे हैं। वो जो मेन है यूनुस कुरैशी और उनका भाई असलम, ये सब भाई बहन हैं, रिश्तेदार हैं।
हाँ,
इन्होंने गुटबाजी करके और एकता के साथ मतलब छोरे पे हमला करा घर पे आकर, उससे उस
किस बात को लेकर विवाद हुआ था मतलब?
शादी ब्याह को लेकर ही विवाद हुआ बिंदोरी के हिसाब से, नाचने गाने के हिसाब से।
इनकी डेथ डेथ कब हुई और आज यहाँ क्या प्रदर्शन किया गया, क्या मांग?
सर यहाँ पे डेथ इनकी सुबह 1 बजे के तकरीबन 1-2 तकरीबन उदयपुर में हुई है। इनको रेफ़र करा था उदयपुर, लेकिन उस वक्त भी मतलब क्या इसमें कार्रवाई नहीं की गई थी, बराबर नॉर्मल धाराएँ लगाई थी सामने वालों। इस बात को हम मतलब समझ नहीं पा रहे हैं, या तो हम नहीं समझ पा रहे हैं कि किस तरीके से मतलब जो 307 की कार्रवाई थी वो क्यों नहीं हो पाई। ये बात मेरे अभी तक समझ में नहीं आ रही है। अब सर ने आश्वासन दिया हमारे को 302 की कार्रवाई कर रहे हैं, अब देखो आगे जो भी।
एक शादी में बिंदोली निकालने के बीच में विवाद हुआ है, जिसमें आज दुखद रूप से वसीम कुरैशी का की
नहीं सर,
वसीम
आमीन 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 की डेथ हुई है सर।
जिसमें आमीन नामक एक बालक की दुखद मृत्यु हुई है। आज इस संबंध में पूर्व से प्रकरण पंजीबद्ध है। इनके उदयपुर जो रेफ़र किया गया था वहाँ से जो कागजात प्राप्त करके उसमें धारा 302 बढ़ा रहे हैं और जो कल रिपोर्ट के अलावा जो भी लोग वहाँ मौजूद थे जो इन्होंने लिखाया है उनके भी नाम इसमें शामिल किए जाएंगे और शीघ्र इनको गिरफ्तार किया जाएगा, माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा और वहाँ से सख्त सज़ा की मांग की जाएगी।
सर, आज परिजनों द्वारा जो यहाँ शव रखकर प्रदर्शन किया, क्या मांग?
नहीं, अब वो तो पीड़ित लोग हैं, उन्होंने जिन लोगों के और लोग थे जिन्होंने ये करवाया है उनका इन्होंने हमको जानकारी दी है, उनके हमने कथन धारा 161 के तहत लेखबद्ध करा लिए हैं और उनके नाम इसमें इस प्रकरण में शामिल किए जाएंगे।
सर, परिजनों का कहना है कि मुख्य आरोपियों पर जो है पुलिस एफआईआर नहीं कर रही थी।
नहीं, ऐसा नहीं है। पुलिस तो जो आप रिपोर्ट लिखाएंगे वो रिपोर्ट लिखेगी। यदि उस समय किसी भूलवश नाम नहीं लिखाए गए हैं और आज भी लिखा देते हैं तो उसमें कानून की दृष्टि से कोई ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता है। जो भी इन्होंने आज नाम बताए हैं उनको हम अनुसंधान में शामिल करेंगे और उन्हें भी गिरफ्तार करेंगे।
सर, विवाद का क्या कारण सामने आ रहा?
विवाद एक इनके यहाँ विवाह समारोह था, वहाँ बिंदोली के बीच में पास पास रहते हैं दोनों पीड़ित भी, तो उसी में नाचने की बात पे से कुछ विवाद हुआ था।
कोई पुराने झगड़े?
छोटा सा विवाद नहीं, पुराना कोई बड़ा विवाद नहीं है। छोटे से विवाद ने एक ऐसा रूप ले लिया जिसमें एक बालक की दुखद मृत्यु हो गई है।
सर, परिजनों का कहना है कि वो आरोपी सट्टा वगैरह भी चलाते हैं क्या?
अब आरोपियों का जो यदि कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड होगा तो उसके अनुसार कार्रवाई की जाएगी।